अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम यूनिट टू का जो चैप्टर है माई फैमिली एंड आई उसकी lettersounds करते हैं। आपको पता है कि जो हम अल्फ़ाबेट्स पढ़ते हैं इनकी साउंड्स होती हैं। तो आप देख रहे हैं कि सेंटर में एक लाइन है जिसमें अ U V J E S alphabets लिखे हुए हैं और इसके दोनों साइड्स पे कुछ पिक्चर्स हैं। तो आप देखें कि ए जो है उससे क्या चीज़ शुरू होती है, तो एक एक करके हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ए से क्या बनता है। ए से Apple. Apple इंग्लिश में Apple को उर्दू में सेब कहते हैं और इंग्लिश में Apple. तो आप इनके स्पेलिंग भी याद करें, कॉपी पेंसिल लें और इसकी प्रैक्टिस करें। Apple आ। उसके बाद आगे क्या है, यू। यू से स्टार्ट होता है umbrella. Umbrella, U M B R E double L A, umbrella. Umbrella को उर्दू में छतरी कहते हैं। फिर उसके बाद वी से क्या शुरू होता है, Van. Van जो है आप इसमें ट्रेवल करते हैं, बस भागती दौड़ती सड़क पे आपको नजर आती है, तो ये है Van. वी से शुरू होती है Van, और उर्दू में भी इसको Van ही कहते हैं। फिर उसके बाद है जे फॉर जग। जग जिसमें हम पानी डालते हैं, जग, और उर्दू में भी हम इसको जग ही कहते हैं। फिर है ई फॉर Elephant. Elephant आपने चिड़ियाघर में देखा होगा, बहुत बड़ा जानवर होता है, इसकी सूंड होती है, इसके बड़े बड़े कान होते हैं और बहुत बड़ा होता है। Elephant ई से स्टार्ट होता है, Elephant. फिर उसके बाद है सोप। हम सोप को हाथ धोने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सोप को उर्दू में साबुन कहते हैं। तो हमने ये साउंड्स पढ़ी। अब अगला जो क्वेश्चन है वो है लर्निंग टू स्पीक। आप देख रहे हैं कि कुछ तस्वीरें हैं, इनके आगे हमारे ब्लॉक जो में जो है अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं और लेफ्ट हैंड साइड पे पिक्चर्स हैं। तो सबसे पहले किसकी है, फैन। फैन कहते हैं पंखे को, और उसमें फैन जो है अगर आप देखें तो फंक, हम गर्मियों में इससे हवा लेते हैं, गर्मी में इसको इस्तेमाल करते हैं। ये दो लफ्ज़ों पर मुश्तमिल है, एफ और एन। और इसका एक बहुत आसान तरीका है, आपने नए वर्ड सीखने हो तो एन से पहले चेंज कर दें, तो जैसे फिश, फैन, फैमिली, फ्रूट्स, ये वो अल्फाज हैं जो आपको पता है। फैमिली भी एफ से शुरू होती है, फिश मछली और फ्रूट्स फलों को फ्रूट्स कहते हैं। ये आम तौर पे हमारे हम अल्फाज बोलते हैं। अगर आपने फैन तरस के नए लफ्ज़ सीखने हैं तो आप एन से पहले वी लगा दें तो Van बन जाता है, एम लगा दें तो मैन आदमी बन जाता है और रैन आर लगा दें तो रैन जिसका मानी दौड़ना होता है। फिर उसके बाद ये क्या है? कप। तो आप कप के जो है वो भी दो अल्फाज से बना है, क और अप, कप। और सी से और भी आप सोचें बहुत सारे अल्फाज शुरू होते हैं, जैसे कार है, कैप है, कप और केक। फिर उसके बाद है pin, P I N pin. इसके भी दो हिस्से हैं, एक पी और एक इन, पिन। तो पी से पेन स्टार्ट होता है, पार्क, पिलो, तकिए को पिलो कहते हैं, और पैन जिसमें हम चीज़ें फ्राई करते हैं। फिर इसके बाद है box, B O X, box. तो Box के भी दो हिस्से हैं, बी और ऑक्स। कॉमनली आप अगर अपनी वोकेबलरी ज़ख़ीरा अल्फाज ज़्यादा करना चाहते हैं तो और बहुत सारे अल्फाज सोचें जो बी से शुरू होते हैं, मसलन bag, bat, bed, bag, big, bin, box, bug, bun और बस। और फिर ऑक्स से पहले एफ लगाएं तो फॉक्स बन जाता है जिसको लोमड़ी कहते हैं, एस लगाएं तो सॉक्स बन जाता है, जुराबों को सॉक्स कहते हैं, और पॉक्स जिसम पे छोटे छोटे दाने निकल आए तो इनको पॉक्स कहते हैं। फिर है Net, Net जाली को कहते हैं, और एन एट, Net के भी दो हिस्से हैं। और नॉर्मली जो एन से और अल्फाज शुरू होते हैं उनमें नोज़ है, नाक, नैपकिन रुमाल को कहते हैं, नेल्स नाखून, नेस्ट घोंसले को, नाइन नंबर एन से शुरू होता है, नोटबुक जो आपकी लिखने की कॉपी है, नंबर्स एन से शुरू होते हैं, नर्स एन से शुरू होती है, और न्यूज़पेपर अखबार भी एन से शुरू होता है, इंग्लिश में इसको न्यूज़पेपर कहते हैं। फिर एट के आगे आप जे लगाएं तो जेट बन जाता है, पेट पी लगाएं तो पेट जो पालतू जानवर होते हैं उनको पेट कहते हैं, और डब्ल्यू लगाएं तो वेट गीला होना। इसी तरह कैट का कैट, कैट के भी दो हिस्से हैं, क और एट। और आमतौर पे जो सी से वर्ड शुरू होते हैं उसमें काओ आती है, कैमल है, ऊंट को कैमल कहते हैं, गाय को काओ कहते हैं, कैमरा और कार। और अगर आप नए लफ्ज़ सीखना चाहें तो एम लगा दें एट से पहले मैट, एच लगा दें तो हैट, बी लगा दें तो बैट और सी लगा दें तो कैट। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। आज आपने बहुत से नए लफ्ज़ सीखे, इनको याद करें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।